नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल क्रिटिव आइडियाज विद पुश्पाम है तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लड्डू गोपाल जी की ड्रेस का वीडियो लेके आई हूँ क्योंकि जनमस्टमी आने वाली है हर किसी के पास लड्डू गोपाल जी की मूर्ती तो नहीं होती कई लोगों के पास कई भक्तों के पास लड्डू गोपाल जी की फोटो भी होती है और वह इस दुविधा में रहते हैं कि उनकी ड्रेस कैसे बनाई जाए तो उनहीं लोगों के लिए मेरा यहां आज का खास वीडियो है तो आशा है आपको यहां पसंद आएगा तो चलिए आईए बनाते हैं लड्डू गोपाल जी की फ्रेम की ड्रस तो उसके लिए सबसे पहले हमें लड्डू गोपाल जी की फोटो का नाप लेना पड़ेगा तो मैंने इसका नाप ले लिया है देखे इसका लंबाई और चोड़ाई दोनों तरब से हमें नाप लेना है इसकी लंबाई है साड़े बारा इंच के करीब और चोड़ाई में है सावाद 10 के करीब तो दोस्तों हमें इसकी नाप में दो इंच प्लस करके ही कपड़ा काटना है जो हमने लंबाई और चोड़ाई में कपड़ा लिया है उसमें हम दो इंच प्लस कर लेंगे तो देखिए मैं इस तरीके से कपड़े की कटिंग कर रही हूं दो इंच प्लस करके दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेके हम इस तरीके से कपड़े की कटिंग कर लेंगे तो देखिए इस तरीके से हमने चार कपड़े कट कर लिये हैं दोस्तों अब हमें कपड़े की चौड़ाई भी पता करनी है देखिए चौड़ाई के लिए आप अपने हिसाब से फोटो наверное में आप ले सकते हैं जैसे मेरे हम पर सबाडो के कारीब के करीब पर चाहरेहाइ सब्सक्राइब चौन् Adaptation 4 चौड़ाई हो गई तो मैं कपड़े में सब्सक्राइब चार के हिसाब से इसकी कि चौड़ाई लोंगी और उसमें मैं 10 फाल इंच एक्श्रा ओर यानि कि एक इनच लोंगे क्योंकि इस सिलाइब भी जाएगा दोनों तरप से सिलाई करने के बाद आदा इंची उदर से कम होगा तो साड़े चार का मेरा मेजर्मेंट आ जाएगा देखे ऐसे फोल्ड करके हम दोनों तरब से सिलाई लगाएंगे तो इसका जो पूरा तयार होके ये सवादों के करीब ही आएगा दोस्तो अब हमें इसके दोनों तरब से सिलाई लगानी है और उसके किनारों को लॉक करना है तो अब हम इसमें लेस का प्रयो करेंगे आप अपने कपड़े के according लेस लगा भी सकती है नहीं भी क्योंकि आपका कपड़ा अगर हैवी है तो आप लेस मत लगाई है अगर हैवी नहीं है तो आप इसे लेस से सुन्दर बना सकते हैं तो देखिए कुछ इस तरीके से बना है अब हमें क्या करना है इसकी एक साइड से हमें सिलाई लगा देनी है तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है अब मैं इसे सीधा करूँगी और इसे सीधा करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि हमें फोटो ले करके उसमें इसको पहना कि फोटो में फोटो फ्रेम में डालके हमें इसकी नाप लेनी है कि हमें दूसरी सिलाई कहां तक एक तरफ ड्रेस बनेगी है, तो किया गराई पता चुकी है तो सी तरह के से फिटिग वाली ड्रेस बनेगे तो देखिए दोस्तों हमारी एक तरफ की पूरी ड्रस बन चुकी है, अब हम इसी तरीके से दूसरी तरफ की ड्रस बनाएंगे, देखिए, वह भी बन चुकी है, बिल्कुल बराबर की फिटिंग की, अब इसी तरीके से ऊपर और नीचे की ड्रस भी हम बना लेंगे, तो और चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ चैनल पर ऐसे ही बने रहे हैं आपके लिए ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो लाते रहेंगे और अगले वीडियो तक के लिए जैमाता दी